जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे Class 8 का 2.4 का क्वेश्चन नंबर 7। तो क्वेश्चन है कि हसन ने कपड़े बनवाने के लिए दो तरह के कपड़े खरीदे। उसने शर्ट के लिए पचास रुपये मीटर तथा पैंट के लिए नब्बे रुपये मीटर कपड़ा खरीदा। अब शर्ट के प्रत्येक तीन मीटर कपड़े के लिए उसने तीन मीटर और पैंट के कपड़े के लिए दो मीटर कपड़ा जो है वो ख़रीदा है। तो आइए क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। हमें निकालना है कि उसने पैंट के लिए कितना मीटर कपड़ा ख़रीदा। कपड़े की खरीदी का गुणोत्तर, ये देखिए, ये कर लेंगे हम तीन अनुपात दो। क्यों किया हमने ऐसा? क्योंकि उसने शर्ट के कपड़े के लिए तीन मीटर ख़रीदा और पैंट के कपड़े के लिए दो मीटर। ठीक है, हसन ने शर्ट के कपड़े के लिए, शर्ट बनवाने के लिए तीन मीटर और पैंट बनवाने के लिए दो मीटर कपड़ा ख़रीदा। तो ये हमारी शर्ट है और ये हमारी पैंट है। ठीक है, आगे देखते हैं। ये देखिए, माना हसन ने तीन एक्स मीटर शर्ट और दो एक्स मीटर पैंट के लिए कपड़ा ख़रीदा। ओके, अब देखते हैं शर्ट के कपड़े की कीमत। तो शर्ट का कपड़ा कितना है हमारा? तीन एक्स, और उसने एक मीटर कपड़ा ख़रीदा है पचास रुपये का। ठीक है, जो शर्ट के लिए कपड़ा ख़रीदा है वो उसने पचास रुपये प्रति मीटर ख़रीदा है, इसलिए हो जाएगा तीन एक्स गुणा पचास, तो कितना आ जाएगा? पाँच तिया पंद्रह, एक सौ पचास एक्स। ठीक है, अब है पैंट की बात। तो पैंट के लिए उसने दो मीटर कपड़ा ख़रीदा है नब्बे रुपये मीटर के हिसाब से उसने पैंट के लिए दो मीटर कपड़ा ख़रीदा है। तो ये हो जाएगा नौ दूनी अट्ठारह, यानी कि एक सौ अस्सी एक्स। ठीक है, अब शर्ट का कपड़ा उसने बारह परसेंट नफ़े के साथ बेचा है। ठीक है, तो यदि हमारी मूल कीमत सौ रुपये हो तो उसमें बारह परसेंट यदि हम फ़ायदा जोड़ दें तो हो जाएगा एक सौ बारह रुपये। यदि मूल कीमत सौ रुपये हो और यदि हम उसमें बारह परसेंट फ़ायदा जोड़ दें, क्योंकि फ़ायदा हमेशा जोड़ा जाता है और नुकसान हमेशा घटाया जाता है, तो यहाँ बात हो रही है फ़ायदे की, तो बारह परसेंट फ़ायदे के साथ उसने बेचा है तो बारह पर, सौ का बारह परसेंट हो गया बारह, इसलिए एक सौ बारह रुपये हो गया। किसका? शर्ट का कपड़ा। ठीक है, तो शर्ट के कपड़े की कीमत अब कितनी हो गई? देखिए एक सौ बारह, यानी कि जो हमारा टोटल नफ़े के साथ है वो आ जाएगा ऊपर और नीचे आ जाएगा सौ गुणा एक सौ पचास एक्स। यहाँ बात हो रही है अभी शर्ट के कपड़े की कीमत जो नफ़े के साथ बेची गई है, तो नफ़ा कितना था? एक सौ बारह और मूल कीमत थी सौ रुपये गुणा में एक सौ पचास एक्स। ठीक है, अब देखिए इसको हम काटेंगे कैसे, कैसे सॉल्व करेंगे, एक बार आप समझ लीजिए।
ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल, नीचे बचा दस, ठीक है। अब ये दोनों बेकी संख्याएं हैं तो दोनों को दो से, दो पंजे दस, एक सौ बारह को यदि दो से भाग करेंगे तो आएगा फिफ्टी सिक्स। तो यहाँ हमारा आ गया फिफ्टी सिक्स बटे फाइव इंटू पंद्रह, ये देखिए, ठीक है। अब ये एक सौ पंद्रह आ गया। अब बीच में गुणा है तो तिरछा हमारा कट सकता है। फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, बचा छप्पन गुणा तीन। तो छप्पन को जब हम तीन से गुणा करेंगे तो आएगा वन सिक्स एट एक्स। ये हमारा किसका आया? ये आया हमारा शर्ट का। अब कर लेते हैं पैंट के कपड़े की बात। पैंट का कपड़ा उसने दस परसेंट नफ़े के साथ बेचा। तो देखिए फिर से वही नफ़ा हो रहा है। यदि सौ मूल कीमत है और दस परसेंट नफ़ा है तो नफ़ा हमेशा जोड़ा जाता है मूल कीमत में। तो सौ का दस परसेंट दस हो गया, तो सौ और दस हो गया जी एक सौ दस, ठीक है। अब क्या करेंगे, पैंट के कपड़े की बेचान कीमत देखिए ये क्या होगी हमारी, एक सौ दस बटे सौ, ये हो गई मूल कीमत और ये हो गई नफ़े के साथ वाली कीमत, गुणा एक सौ अस्सी एक्स। एक सौ अस्सी कहाँ से आया, देखिए यहाँ से आया। क्या निकाला था हमने, पैंट के कपड़े की कीमत निकाली थी ना, वो थी हमारी एक सौ अस्सी एक्स। तो इसलिए यहाँ पे हम पैंट के कपड़े की कीमत रख देंगे, ठीक है। अब हम इसे सॉल्व करेंगे, देखिए कैसे। एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, इस जीरो से ये जीरो कैंसिल, यहाँ बच गया वन। अब हमारे पास बचा ग्यारह गुणा अट्ठारह, ओके। तो देखिए यहाँ हम इसे गुणा कर लेते हैं, कैसे करेंगे, आठ एकम आठ, आठ एकम आठ, यहाँ ज़ीरो, एक एकम एक, एक एकम एक, ठीक है। तो आठ का आठ, आठ और एक नौ, और ये हो गया वन, तो हमारा आ गया एक सौ अट्ठानवे एक्स, ओके। ये किसकी बात हो रही है अभी, ये हो रही है पैंट के कपड़े की बात, ठीक है। तो ये आ गया एक सौ अट्ठानवे एक्स। तो देखिए शर्ट का आया वन सिक्स एट और पैंट का आया वन नाइन एट एक्स। ये आया हमारा शर्ट का वन सिक्स एट एक्स और ये आया पैंट का वन नाइन एट एक्स। तो दोनों को हम पहले जोड़ देंगे। देखिए कपड़े की कुल कीमत कितनी आई है, वन सिक्स एट एक्स और वन नाइन एट, ठीक है। ये पैंट और शर्ट दोनों की कीमत हो गई हमारी, तो इन दोनों को हम जोड़ देंगे तो आया तीन सौ छियास छियासठ, थ्री डबल सिक्स एक्स। जब इन दोनों को ऐड करेंगे तो आएगा थ्री डबल सिक्स एक्स, ठीक है। अब जो बुक में हमें कीमत दी गई है क्वेश्चन में, वो टोटल दी गई है छत्तीस हज़ार छः सौ, ठीक है। और जो हमारी आई है वो आई है तीन सौ छियासठ एक्स, ठीक है। तो ये देखिए तीन सौ छियासठ एक्स को जो हमें दिया गया है कीमत उसके साथ हम रख देंगे, तो एक्स को यहीं छोड़ देंगे, ये दोनों गुणा हो रहे हैं, इस तरफ जाके भाग हो जाएगा तो पूरा पूरा कट जाएगा, तीन सौ छियासठ वन ज़ा और टू ज़ीरो, तो एक्स इज इक्वल टू आया हमारा सौ।
अब हमें क्या निकालना है? पैंट का कपड़ा जो है कितने का खरीदा या कितना मीटर, कितना मीटर कपड़ा उसने खरीदा पैंट के लिए। तो कितना मीटर खरीदा देखिए, दो एक्स था ना, हमने दो एक्स माना था, तो दो एक्स का मतलब एक्स की वैल्यू क्या आई है सौ, तो सौ दूनी दो सौ, तो उसने लगभग दो सौ मीटर कपड़ा खरीदा होगा। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।